नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक स्थगित, आज होगा फैसला, सख्त होगी पाबंदियां। झारखंड सरकार द्वारा बढ़ते कोरोना संक्रमण के मद्देनजर 15 जनवरी तक लगाई गई विभिन्न तरह की पाबंदियां आगे जारी रहेगी या नहीं, इस विषय पर शुक्रवार को फैसला होना था, लेकिन आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक किसी कारण स्थगित हो गई है, इस कारण फैसला नहीं हो सका। बता दें, 15 जनवरी को ही इस विषय पर सरकार की ओर से कोई घोषणा हो सकती है। उल्लेखनीय है कि राज्य सरकार ने 4 जनवरी 2022 को कई तरह की पाबंदियों को लागू किया था, उनकी मियाद 15 जनवरी तक ही है। शुक्रवार शाम में आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक होने वाली थी। इस बैठक में यह तय होना था कि आने वाले दिनों में झारखंड में लागू पाबंदियों को कितना सख्त किया जाएगा। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री सह आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि किसी कारणवश शुक्रवार को आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक नहीं हो सकी। इस संबंध में शनिवार को बैठक हो सकती है। मौसम विभाग ने Ranchi और इसके आसपास के क्षेत्रों में मौसम के शुष्क बने रहने की संभावना जताई है। हालांकि दक्षिणी हिस्सों में बारिश की संभावना जताई गई है। अगले दो से तीन दिनों तक तापमान में भी दो से चार डिग्री सेल्सियस कम रहने की संभावना है। साथ ही सूबे के सभी हिस्सों में दो से तीन दिनों तक सुबह में कोहरा व धुंध रहने की संभावना है। बता दें, पंद्रह जनवरी को सुबह में कोहरे की धुंध और बाद में आसमान साफ रहेगा। अधिकतम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस जबकि न्यूनतम दस डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। मकर संक्रांति में भोलेनाथ पर चढ़ा तिल, मंदिर में दिखा कोरोना का असर। बाबा नगरी में शुक्रवार को मकर संक्रांति का त्यौहार हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। बता दें, बाबा मंदिर में स्थानीय श्रद्धालुओं के साथ साथ बाहर से आए भक्तों ने बाबा पर तिल और गुड़ अर्पित किए। बाबा मंदिर का पट खुलते ही कांचा जल पूजा में पुजारी चंदन झा के द्वारा विधिवत मंत्रोच्चारण पूजा के पश्चात बाबा पर तिल व गुड़ अर्पित किया गया। इसके बाद श्रद्धालुओं के लिए पट खोल दिया गया। बता दें, लोगों ने बाबा पर तिल व गुड़ अर्पित कर बाबा से मंगल कामनाएं की। झारखंड के सभी थानों में लगेंगे सीसीटीवी कैमरे। राज्य के सभी थानों में सीसीटीवी कैमरे लगाने संबंधी सर्वोच्च न्यायालय का डेडलाइन खत्म हुए छह महीने से अधिक हो गए हैं, लेकिन थानों में सीसीटीवी कैमरा नहीं लग सका है। बता दें, थानों में सीसीटीवी कैमरा लगाने की जिम्मेवारी Jharkhand agency for promotion of information technology की है। जैप आईटी को भी यह निर्णय लेना है कि सीसीटीवी कैमरा किसके माध्यम से लगेगा। जैप आईटी अभी प्लान ही नहीं बना रही है। उम्मीद है कि इस साल के अंत तक राज्य के लगभग सभी थानों में सीसीटीवी कैमरे लग जाएंगे।
झारखंड में नौकरी के लिए बहाली। राज्य के मेडिकल कॉलेजों में सहायक प्राध्यापक के पदों पर होने वाली नियुक्ति में सबसे पहले झारखंड स्वास्थ्य सेवा के तहत सरकारी अस्पतालों व स्वास्थ्य केंद्रों में कार्यरत चिकित्सकों को ही मौका मिलेगा। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की अनुशंसा पर झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा शुरू की गई नियुक्ति प्रक्रिया के तहत नियुक्ति के लिए आवेदन सरकारी चिकित्सक ही कर सकते हैं। आयोग ने कुल 110 पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया है। दरअसल राज्य सरकार ने हाल ही में संकल्प जारी कर यह प्राविधान किया था कि मेडिकल कॉलेजों में सहायक प्राध्यापक के पदों पर होने वाली नियुक्ति में सबसे पहले सरकारी चिकित्सकों को मौका दिया जाएगा। झारखंड में क्रिटिकल स्टेज में पहुंचा कोरोना। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद किसी भी राज्य या जिले में कोरोना के संक्रमण की स्थिति का आकलन विभिन्न मानकों पर करता है। इन्हीं मानकों के आधार पर वहां संक्रमण की रोकथाम की रणनीति तय की जाती है। बता दें, इनमें एक मानक है कि किसी भी राज्य या जिले में प्रति एक लाख की आबादी पर कितने लोग वर्तमान में संक्रमित हैं। यदि किसी राज्य या जिले में एक लाख की आबादी पर पंद्रह से अधिक लोग संक्रमित हैं तो आईसीएमआर इस स्थिति को क्रिटिकल मानता है। बता दें, झारखंड में स्थिति यह है कि वर्तमान में यहाँ एक लाख की आबादी पर पचासी लोग संक्रमित हैं। इस तरह झारखंड में संक्रमण की स्थिति क्रिटिकल से काफ़ी अधिक है। गणतंत्र दिवस से पहले आतंकियों की साजिश नाकाम, झारखंड पुलिस ने जारी किया निर्देश। गणतंत्र दिवस के पहले देश को दहलाने की साजिश को सुरक्षा एजेंसियों ने भले ही नाकाम कर दिया है, लेकिन चुनौतियां कम नहीं हुई है। बता दें, दिल्ली, पंजाब व जम्मू कश्मीर में आईडी व आरडीएक्स की बरामदगी के बाद झारखंड पुलिस भी अलर्ट हो गई है। झारखंड पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को यह निर्देश दिया है कि गणतंत्र दिवस तक सभी lodge, hotel, bus stand, railway स्टेशनों पर चेकिंग तेज करे, नक्सल गतिविधियों पर नजर रखे, जंगलों में लॉन्ग रूट पेट्रोलिंग करे, राज्य में वैसे हर संवेदनशील क्षेत्र में नजर रखे जहां आपराधिक गतिविधियां होने की आशंका बनी रहती है। राज्य में अलर्ट को देखते हुए जिलों में अतिरिक्त बल को तैनात किया गया है। हर संदिग्धों पर नजर रखी जा रही है। कंगना के गाल जैसी बनेगी जामताड़ा की सड़कें, इरफान अंसारी। अपने बयानों से हमेशा चर्चा में रहने वाले झारखंड के जामताड़ा से कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी शुक्रवार को फिर अपने एक बयान से विवाद में घिर गए हैं। बता दें, इस बार उन्होंने कहा है कि जामताड़ा की सड़कें फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत के गाल जैसी चिकनी होगी। हालांकि बाद में उन्होंने बताया कि मेरी जबान फिसल जाने से ऐसा बोल दिया था। उन्होंने कहा कि जामताड़ा में पंद्रह ग्रामीण सड़कों के निर्माण कराया जाएगा, जो फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत के गाल जैसी चिकनी होगी। इससे पूर्व उन्होंने Ranchi की योग शिक्षिका राफिया नाज के विरोध विवादित बयान दिया था।
सेवानिवृत्त शिक्षकों के लिए पेंशन अदालत ऑन द स्पॉट निष्पादन। शिक्षा विभाग Ranchi के सेवानिवृत्त शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों के लिए पेंशन अदालत का आयोजन 15 जनवरी को किया जाएगा। बता दें 12 बजे से शुरू होने वाले इस पेंशन अदालत में आए आवेदनों का ऑन द स्पॉट निष्पादन किया जाएगा। इस संबंध में विभाग से दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। यह आयोजन प्रखंड संसाधन केंद्र के परिसर में किया जाएगा। बता दें कि इस अदालत में Ranchi जिला अंतर्गत राजकीय, राजकीयकृत एवं गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक, प्राथमिक, मध्य, उत्क्रमिक, उच्च एवं प्लस टू उच्च विद्यालयों से सेवानिवृत्त और मृत शिक्षक शिक्षकेतर कर्मियों का लंबित पेंशन के मामले का ऑन द स्पॉट निष्पादन किया जाएगा। झारखंड में शुक्रवार को कोरोना के सैंतीस सौ उनचास नए केस मिले हैं, जबकि अट्ठाईस सौ सात मरीज स्वस्थ हुए, वहीं तीन मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हजार एक सौ बानवे है। भारत में दो लाख इकतालीस हज़ार चार सौ नौ नए केस मिले हैं, जबकि एक लाख अठारह हज़ार तीन सौ सड़सठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तेरह लाख तिरानवे हज़ार आठ सौ सत्रह है। झारखंड में गरीबों को पेट्रोल पर पच्चीस रुपये की छूट देने के लिए सीएम Hemant ने दिए निर्देश। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार द्वारा 26 जनवरी 2022 से राशन कार्डधारियों को पेट्रोल की खरीद पर प्रति लीटर पच्चीस रुपये छूट देने की घोषणा की गई है। बता दें, इस योजना को अमली जामा पहनाने के लिए सीएम हेमंत सोरेन ने कार्य प्रगति की उच्च स्तरीय समीक्षा की। सीएम ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि सभी विभाग समन्वय बनाकर जल्द एक तंत्र विकसित करें ताकि 26 जनवरी से पात्र लोगों को पेट्रोल की खरीद पर छूट दे सके। आपको बता दें कि हर महीने अधिकतम 10 लीटर तक की पेट्रोल खरीद पर अधिकतम दो सौ पचास रुपये सब्सिडी दिए जाने हैं। राज्य सरकार का प्रयास है कि झारखंड में गरीब, मजदूर, किसान और मध्य वर्ग के लोगों को पेट्रोल की बढ़ती महंगाई से राहत दी जाए। नेतरहाट स्कूल की तर्ज पर बोकारो में बनेगा आवासीय विद्यालय। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड सरकार द्वारा नेतरहाट आवासीय विद्यालय की तर्ज पर राज्य के तीन प्रखंडों में तीन विद्यालय बनाने की घोषणा के बाद बोकारो में भी भूमि का चयन शुरू हो गया है। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निर्देश पर जिले के चंद्रपुरा प्रखंड क्षेत्र के अलरागो पंचायत स्थित सिंगारी मोड़ के समीप पंद्रह एकड़ भूमि अधिग्रहण को लेकर चंद्रपुरा अंचल अधिकारी संदीप मेदेसिया ने भूमि का निरीक्षण किया। इस दौरान शिक्षा मंत्री के पुत्र अखिलेश महतो उर्फ राजू सहित अंचल के अधिकारी व कर्मी सहित स्थानीय लोग मौजूद थे। झारखंड के रामगढ़ में जारी है गजराज का आतंक। पिछले चार दशक से झारखंड के रामगढ़ जिले के गोला, दुलमी व रजरप्पा वन क्षेत्र में हाथियों का उत्पात जारी है। बता दें, अब तक लगभग साठ से अधिक लोगों को गजराज मौत के घाट उतार चुके हैं। हाथियों ने सैकड़ों लोगों को घायल भी किया है, जबकि हजारों किसानों की फसलों को भी भारी नुकसान पहुंचाया है। बता दें, सैकड़ों लोगों के मकानों व चहार दीवारी को तोड़ दिया है। अब भी क्षेत्र में हाथियों का कहर जारी है। प्रतिदिन हाथी किसी न किसी गांव में बड़ी घटना को अंजाम दे रहे हैं।
गढ़वा में उनतीस सौ सैंतालीस परिवारों को ही मनरेगा में मिला सौ दिन का रोजगार। गढ़वा जिले में पंजीकृत मनरेगा मजदूरों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है। बता दें, इन मजदूरों को सौ दिन रोजगार देने के मामले में पूरे जिले की स्थिति चिंताजनक है, जबकि यहां योजनाओं की भरमार पड़ी है। रिपोर्ट के अनुसार जिले के 20 प्रखंड में तीन पॉइंट नौ आठ लाख परिवारों को छः पॉइंट पाँच तीन लाख मनरेगा मजदूर पंजीकृत हैं। बता दें, वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस में अब तक महज उनतीस सौ सैंतालीस परिवारों को ही सौ दिन रोजगार उपलब्ध कराया गया है। मनरेगा में सौ दिन रोजगार पाने वाले में अनुसूचित जाति के चार सौ सात, अनुसूचित जनजाति के तीन सौ अड़तालीस व सामान्य श्रेणी के इक्कीस सौ बानवे परिवार शामिल हैं। गुमला का अल्बर्ट एक्का स्टेडियम बना शराबखोरों का अड्डा। गुमला शहर के परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम को शरारती तत्वों ने शराब का अड्डा बना दिया है। बता दें, रात होते ही यहां शराबी बैठकर शराब पीते नजर आते हैं। शराब पीने के बाद बोतलों को फोड़ दिया जाता है, जिससे सुबह को अभ्यास करने पहुंचने वाले खिलाड़ी घायल हो जाते हैं। बता दें, बुधवार की रात को स्टेडियम वन में शराब पीने के बाद दो गुटों में मारपीट की घटना भी हुई है। गुमला में 1500 एकड़ वन भूमि पर होगा पौधरोपण, बनेगा जंगल। गुमला जिला अंतर्गत बिशुनपुर, सिसई, घाघरा, गुमला, बसिया एवं चैनपुर प्रखंड के 1500 एकड़ अधिसूचित वन भूमि पर पौधरोपण होगा। बता दें, ये 1500 एकड़ भूखंड 15 गांव से सटा हुआ है, जिसे वन विभाग ने जंगल का रूप देने की तैयारी कर ली है। पौधरोपण को लेकर गड्ढों की खुदाई का काम शुरू हो गई है। पौधरोपण का यह कार्य वन प्रमंडल एवं जलवायु परिवर्तन विभाग गुमला द्वारा भू संरक्षण योजना, वनों का संवर्धन एवं प्राकृतिक पुनर्जन्म योजना अंतर्गत कराया जा रहा है। dumka में कोरोना विस्फोट, उनचालीस छात्र व तीन शिक्षक कोरोना पॉजिटिव। झारखंड के dumka जिले में कोरोना विस्फोट हुआ है। बता दें, इस जिले के विभिन्न प्रखंडों के उनचालीस स्कूली छात्र कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इतना ही नहीं, इनमें तीन शिक्षक भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। कोरोना की तेज रफ्तार हर वर्ग को अपनी गिरफ्त में ले रही है। वहीं बड़ी संख्या में युवा वर्ग इसके शिकार हो रहे हैं। इधर झारखंड में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को रोकने की रणनीति बेहतर करने के लिए राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार 14 जनवरी को बैठक करेगी। बोकारो सदर अस्पताल में ड्यूटी के दौरान डॉक्टर की मौत। झारखंड के बोकारो सदर अस्पताल में पदस्थापित जनरल फिजिशियन डॉक्टर नसीम की हार्ट अटैक से मौत हो गई है। बता दें, डॉक्टर नसीम बोकारो सदर अस्पताल में नाइट ड्यूटी में तैनात थे। रात ग्यारह बजकर तीस मिनट के करीब उनके सीने में दर्द हुआ। इसके बाद उन्होंने खुद दवा मंगवा कर खाया। उसके बाद सुबह उन्होंने नमाज अदा भी की है। बता दें, उसके बाद ईसीजी कराने के लिए सीढ़ी से उतर कर जा रहे थे। इसी दौरान वे मूर्छित होकर गिर पड़े। इलाज के क्रम में उनकी मौत हो गई है। नाराज परिजनों ने उनका शव लेने से इनकार कर दिया है।
धनबाद जज उत्तम आनंद मौत मामला। Jharkhand हाईकोर्ट ने धनबाद के जज उत्तम आनंद की मौत मामले में स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए सीबीआई की ओर से पेश की गई थ्योरी को खारिज कर दिया है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान सीबीआई की ओर से उपस्थित additional solicitor general of India ACB Raju को घटना का सीसीटीवी फुटेज दिखाया। सीसीटीवी फुटेज दिखाते हुए खंडपीठ ने श्री राजू से कई सवाल पूछे, इसका उन्होंने संतोषजनक जवाब नहीं दिया। बता दें, मौखिक रूप से कहा कि मैन बिहाइंड मशीन का मामला बन गया है। खंडपीठ ने एक फिल्म के दृश्य का हवाला देते हुए बताया कि सीबीआई की मोबाइल लूट की थ्योरी में कोई सच्चाई नहीं है। लातेहार से नक्सली निर्मल उरांव गिरफ्तार। लातेहार पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर गारू थाना क्षेत्र के डबरी जंगल से नक्सली निर्मल उरांव उर्फ निर्मल कुजूर उर्फ निर्मल मिंज उर्फ निर्मल जी को गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार नक्सली के पास से पुलिस ने हथियार भी बरामद किया है। इस बात की जानकारी एसडीपीओ राजेश कुजूर ने पत्रकारों को दी। एसडीपीओ श्री कुजूर ने बताया कि एसपी अंजनी अंजन को गुप्त सूचना मिली थी कि गारू थाना क्षेत्र के डबरी गांव के जंगल में कुछ नक्सली जमा हैं, इनमें निर्मल उरांव भी है। कोडरमा में धान खरीद पर लगा ब्रेक। कोडरमा जिले में 27 पैक्सों के माध्यम से 15 दिसंबर से शुरू हुई धान क्रय पर ब्रेक लगा है। बता दें, पैक्सों में उपलब्ध गोदाम में क्षमता के अनुसार धान क्रय ली गई, लेकिन पैक्स गोदाम से उठाव नहीं हो पा रहा है। लिहाजा दो तीन पैक्सों को छोड़ अधिकतर पैक्सों में धान क्रय को रोक दिया गया है। सरकार से जिले को ढाई लाख क्विंटल धान क्रय का लक्ष्य दिया गया था, जिसमें अब तक तैंतालीस हजार दो सौ पैंतीस क्विंटल धान की ही खरीदी हुई है। Jharkhand के सेवानिवृत्त शिक्षकों के लिए लगाया जाएगा पेंशन अदालत। शिक्षा विभाग Ranchi के सेवानिवृत्त शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों के लिए पेंशन अदालत का आयोजन 15 जनवरी को किया जाएगा। बता दें, 12 बजे से शुरू होने वाले इस पेंशन अदालत में आए आवेदनों का ऑन the spot निष्पादन किया जाएगा। इस संबंध में विभाग से दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। यह आयोजन प्रखंड संसाधन केंद्र के परिसर में किया जाएगा। बता दें कि इस अदालत में Ranchi जिला अंतर्गत राजकीय, राजकीयकृत एवं गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक प्राथमिक, मध्य उत्क्रमिक, उच्च एवं प्लस टू उच्च विद्यालयों से सेवानिवृत्त और मृत शिक्षक शिक्षकेतर कर्मियों का लंबित पेंशन के मामला का ऑन the spot निष्पादन किया जाएगा। बीस सूत्री समिति बनाने से नाराज मुस्लिम समाज, कांग्रेस भी जताई नाराजगी। स्थानीय राजद विधायक सह श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता से अल्पसंख्यक वर्ग खासे नाराज हैं। बता दें, मंत्री के कृत्यों को लेकर मुस्लिम बुद्धिजीवी अभी से ही उनके खिलाफ माहौल बनाना शुरू कर दिए हैं। बता दें, बीस सूत्री कार्यक्रम क्रियान्वयन समिति में अल्पसंख्यकों को उचित भागीदारी नहीं मिलने उनकी नाराजगी और बढ़ गई है।
पूर्व सांसद प्रतिनिधि औरंगजेब आलम ने मंत्री पर अल्पसंख्यकों की उपेक्षा का आरोप लगाया है। Ranchi रिम्स की कोबास मशीन की किट खत्म। एक ओर संक्रमण की रफ्तार तेजी से बढ़ रही है, वहीं दूसरी ओर कोविड जांच की गति में ब्रेक लगता दिख रहा है। बता दें, कोरोना को देखते हुए रिम्स में हाल में करोड़ों की लागत से लगाई गई कोविड जांच मशीन कोबास अब बंद हो गया है। बता दें, कोबास में कोविड जांच के लिए उपयोग होने वाली किट अब खत्म हो चुकी है, जिसके बाद लैब में ताला जड़ दिया गया है और पहले की तरह जांच पुरानी मशीन से की जा रही है। बता दें, कोबास में एक बार में 1200 सैंपल की जांच होती थी। झारखंड में चार लाख लोगों के नाम राशन कार्ड से काटे जाएंगे। झारखंड में चार लाख लोगों के नाम को राशन कार्ड से काटने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें, ये वैसे राशन कार्डधारी हैं जो राशन का उठाव नहीं करते हैं। लंबे समय से ऐसे राशन कार्डधारियों के द्वारा एक बार भी राशन कार्ड का उठाव नहीं किया गया है। उसके अलावे राशन कार्डधारी की सूची से कटने वाले नाम में 200 क्विंटल तक धान बिक्री करने वाले लोग भी शामिल हैं। बता दें, इस बात का खुलासा खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता विभाग सह वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने किया है। रामेश्वर उरांव ने कहा है कि विभागीय समीक्षा के दौरान ये आंकड़े सामने आया है। राज्य में पैंसठ हजार लोग ऐसे हैं जो 200 क्विंटल से ज़्यादा धान की बिक्री करते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.